जिला कांगरा में निर्धारेद नियमों के तहट टूरिजम के लिए आने की छुट देने के साथ ही फेक रिपोर्ट के साथ लोगों का आगमन शुरू हो गया है वहीं बिदेशी भी बिना कॉपईट 19 की नेगटिव रिपोर्ट और होटल बुकिंग में पहुंच रहे हैं ऐ कॉपईट 19 रिपोर्ट लेकर पहुंच था और दूसरा मामला एक विदेशी का है जो की विना कॉपईट 19 रिपोर्ट और होटल बुकिंग के आया था दिली के दमपत्ती सही विदेशी को कुरेंटीन किया गया है जिनके कॉपईट टेस्ट करवाए जाएंगे स्पी जिला कामडा विमुक्त रंचन ने कहा कि दो दिन पहले दिली से एक दमपत्ती बद्रोवा के बॉर्डर पर एंटी बॉर्डिस का टेस्ट लेकर आये थे जिसके नीचे एक नोट लिखा था जिसके चलते उन्हें जिला में प्रवेश्ट नहीं दिया गया था पिछले कल बही दमपत्ती पुने बॉर्डर पर दिली के राम मनोहर लोहिया अस्पताल के लेटर हेड पर रेगुलर आईटी पीसी आर कॉपी टेस्ट की रिपोर्ट लेकर आये थे पूछताश में उन्होंने बताय कि सेंपल पहले दिये थे जिसके चलते उन्हें पारी नहीं किया गया है उक दमपत्ती को प्रोर में इंस्टियोशनल कॉरेंटीन किया गया है जिसका आज कॉपी टेस्ट किया जाएगा उनके खिलाफ धोकादरी का मामला डमटाल पुलिस स्थाना में दर्च किया गया है एसपी जिला कांगडा विमक्त रंजे ने कहा कि जिला में आये विदेशी नागरे के पास बैत दस्ताबेश है लेकिन कॉपीड-19 टेस्ट की रिपोर्ट और होटल बुकिंग नहीं थी जिसके चलते उक व्यक्ति को कॉरेंटिन सेंटर में रखा है उनका कॉपीड-19 टेस् कोई अपडेट नहीं है उसमें कले एक मैटर आया था जो आप मेंसे भी कुछ चैनल्स ने उसको अंडिव हाइप दिया इस सिंपली क्योंकि टूरिजम खोल दिया गया है और कोई भी व्यक्ति जो है कुछ स्टैंडर प्रोटोकॉल जो प्रदेश स्रकार ने दिये हैं उसक फाइव डेज की किसी भी होटल के अडवांस बुकिंग लेकि अगर बॉर्डर पे आना है तो अगर ऐसा करके कोई भी व्यक्ति आएगा चाहे वो देशी हो वी देशी हो वो आ सकता है क्योंकि टूरिस्ट की कोई डेफिनिशन डिफाइन नहीं की है तो इस मैटर में सिरफ इतना था कि वो व्यक्ति आया उसके पास वैलेट डॉकिमेंट्स हैं इंटरम्स आफ वीजा पास्पोर्ट लेकिन कोविड नेगेटिव टेस्ट उसके पास नहीं था कोई बुकिंग नहीं थी इसलिए फिलहाल हमने उसको क्वरेंटाइन सेंटर में रखा है उसका टेस्ट अभी हम टेस्ट करवाएंगे और उसके इसाब से जो फर्दर कारवाई होगी वो करेंगे